हेलो, नमस्कार। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में बेल का बटन है उसे भी क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मटर कचौरी, क्रिस्पी मटर कचौरी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में दो कटोरी आटा लिया है और एक छोटा चम्मच नमक लिया है। अब नमक और आटे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल लिया है मैंने दो दो चम्मच। तेल को भी हमें आटे में अच्छे से मिक्स करना है ताकि कचौरियाँ क्रिस्पी बन जाए हमारे यहाँ पर। क्रिस्पी बनने के लिए यहाँ पर मैंने अच्छे से आटे, तेल और नमक को अच्छे से पहले मिक्स किया है, फिर बाद में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा गूंद लिया है। आटा गूंदने के बाद अब एक आधे घंटे के लिए हम आटे को साइड में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर गैस के ऊपर कढ़ाई रखी है फ्रेंड्स। कढ़ाई गर्म हो चुका है। मैंने इसमें दो चम्मच तेल डाला है, जीरा डाला है, एक छोटा चम्मच सौंफ डाला है, एक छोटा चम्मच हरी मिर्च डाली है, दो छोटी कटी हुई, और एक छोटा सा कांदा डाला है चौकोन टुकड़ों में कटा हुआ। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कांदे को थोड़ा ब्राउन इस तरह से कलर चेंज होते ही अब इसमें हम डालेंगे ग्रीन पीस, हरे मटर। हरे मटर को मैंने थोड़ा मिक्सर में बारीक पीस लिया है, दरदरा सा मैंने पीस लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी, नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट तक हम इसे पका लेंगे इसी तरह से। फ्रेंड्स, कचौरियाँ तो हमने बहुत खाई होंगी आलू की और दाल की, ये कचौरी की बात कुछ अलग ही है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने एक चम्मच हरा धनिया डाला है और अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। आटे को थोड़ा हाथ में तेल डाल के अच्छे से मल लेंगे और इसकी छोटी छोटी पेड़े के जैसी लोई बना लेंगे। पेड़े से भी थोड़ा ज़्यादा लोई बनाएंगे। आपको जो आकार चाहिए कचौरी का वो, वो आकार में आप आटे को इस तरह से लोई बनाकर साइड में रख देंगे। अब हमें क्या करना है, इन आटे को अब हम बेल लेंगे। बेलन के सहारे से थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे। डालने के बाद अच्छी तरह से गोल इसे बेल लेंगे। पूरी के इतना साइज़, उससे थोड़ा बड़ा साइज़ ले लेंगे हम। अब इसमें हम भरेंगे हरा मटर जो हमने अभी बना के साइड में रख दिया था, अब वो भर देंगे। जिस तरह हम पूरन आलू पराठा भरते हैं उसी तरह से इसको भर लेंगे और चारों तरफ से अच्छे से पैक कर लेंगे इस तरह से। अब थोड़ा सा आटा डालेंगे, सूखा आटा, मैदा डालेंगे। मैदा डाल के अच्छे से थोड़ा सा बेल लेंगे। ज़्यादा प्रेस ना करें बेलन को, नहीं तो टूट जाएगा। कचौरियाँ जो हमने इतनी मेहनत से बनाई है, तेल मैंने यहाँ पर पहले से गर्म करके रखा है। अब इसमें हम जो पूरी तले, पूरी बेले है उसे हम डाल देंगे। गैस के फ्लेम को यहाँ पे हमें धीमा ही रखना है। धीमा क्यों रखना है फ्रेंड्स? ताकि जो कचौरी हम बना रहे हैं उसके अंदर तक अच्छे से पक जाए कचौरी, तेल जा सके और क्रिस्पी, क्रिस्पीनेस आ जाए कचौरी में। इसलिए हमें गैस के फ्लेम को धीमा रख के ही हमें कचौरियाँ तल लेनी है। हरे मटर की कचौरी बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, टेस्टी बनी है फ्रेंड्स और क्रिस्पी भी बनी है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कचौरियाँ फूल रही हैं। देखिए अच्छे से हमने यहाँ पे आटा गूंद के आधा घंटे के लिए रख दिया था ना, इसलिए यहाँ पे कचौरी अच्छे से फूल रही है। तो इस तरह से और थोड़ा ब्राउन होने तक हमें यहाँ पे तेल में अच्छे से तल लेना है कचौरिया को। देखिए आप पूरा देख सकते हैं कचौरिया अच्छी फुली फुली सी लग रही है। देखिए मैं नज़दीक कैमरा थोड़ा नज़दीक लेके दिखा रही हूँ आपको। तो अच्छे से यहाँ पे कचौरियाँ फूल कर तैयार हो रही है। हरे मटर की कचौरियाँ बनकर तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। तो बाय बाय।